कारड्रीम चैनल पर आपका स्वाकत है आज के वेडियो में हम बात करेंगे गिलपर 930 स्ट्रारीपर के बारे में यह आपको देखने में कंबाइन आर्वेस्टर की तरह दीख रही होगे परन्तो यह श्ट्रारीपर है जो आपने ट्रैक्टर के जॉइंट करते हैं उस लाग के पड़ती है परन्तो यह मसीन है यह भी 11,50,000 रुपे की है तो इसमें आपको इंजन भी काफी बड़ा मिल जाता है और यह करिया समता है इसकी वह उस ट्रैक्टर वाड़ीजर दूग नहीं है काफी ज़्या करिया करती है क्योंकि स्पीड में ज्यादा चलती है और इसके आगे अकटर है वह भी ज्यादा बड़ा है इसमें आपको 10 फिट का अकटर मिल जाता है और मैसीन वी स्पीड में चलती है और वहसे ही जो आर्वेस्टर में फिड़ होता है उसी प्रकार से मिल जाता है और आगे छरस ब्लेट बड़ा छरस रहे है तो काफी अच्छा कार्याज की वीडियो में देंगें तो वीडियो को लाइक करतें और ज्यौधा ज्यादा सेर करें तो इनके पार्ट आपको आसाने जाएंगे क्षाफ़गा और यह इस बेरिंग आपको आर्वेश्टर वाड़े जो होते हैं उसे उपर आराम से मिल जाएंगे और एक बार ही आर्वेश्टर का आपको लुग दिखा देते हैं चारो तरफ से उसके बाद इसके एक एक पार्ट के बारे में बात करेंगे तो चलिए आगे शुरू करते हैं सबसे पहले मसीन के तो जैसे कि आगे फीडर के बारे में बात हो गई है और यहां पर आपको काफी अच्छी लाइटे मिल जाती है और आगे एक इल पर इतनो सो तीस का लोगो बैंडिंग मिल जाती है और यहां पर और मिल जाता है उपर लाइटे और मिल जाती है तो पूरी छे लाइटे मिल जा करते हैं और यहां पर तीन कुंटल को आपको इसमें ग्रेन को स्टोर कर सकते हैं हमें और काफी अच्छे इसमें भैन बल्ट मिल जाते हैं सभी बैरिंगों में गरीस पॉइंट मिलता है और उपर इंजन जैसे के आपको उपर चल के दिखाएंगे और यहां पर यह डबल बैटरी वोक्स हो गई और यह पिछ अगर वो ट्रोली वाले के लगाना होता है वो यहां पर नीचे डालने के लिए काफी अच्छे जगा मिल जाती है इसको नहीं काड करें इस जग आपर जोइंट कर सकते हैं सिधा ट्रोली से और पिछे ब्रेक लाइट मिल गई उपर पिछे के लिए भी लाइट मिल जाती है और पिछे का इससा भी काफी मजबूत मिल जाता है और आपको इसके पिछे के टायर की बात करें तो इसमें आपको अमारफ के टायर मिलते हैं ज दूसरी बंदी ही कोई साय तर लेने ही जोरत नहीं है आप आसानी से जोइंट करसकते हैं यहीं पे इसका यहाईडालीग दे रखा है उपर नीचे करसकते हैं इससे और यह पूरा यह भी मिल जाता है तो जो उस बूसे वाली ट्रोल लिया है उसका लोड यह असानी से बोड़ सकता है काफी इसमें मजबूती आप देख सकते हैं तो प्रिंजन एक बार उपर चल कर दिखाएंगे यहांसे जैसे जो इंट हो जाता है इसी दाइस के दोबारा पीछे जो ट्राल यह उसमें बूस आ जाता है जो अपनी आर्वेश्टर में स्पीड चेंजर मिलता है उसी परकार सेस में आपको मिल जाता है यह शेल्ड हो गई यह आपर यह आसानी से रुख जाती है और यह स्पीड चेंजर है जो हाइड्रोलिक दे रखी है उपर से जैस्ट हो जाती है और इसमें आपको सब से जो ड प्रित की बैंडिंग मिल जाती है उच्छे और आठ नंबर की इसमें बैरिंग मिल जाते हैं आपको एक बार उपर चल कर दिखा देते हैं जैसे कि यहां से उपर जाना काफी आसान है मचीन के जादा उचाई भी नहीं है पीछे आसानी से देख सकते हैं हमें जब जो पीछे जो डंपर होगा वह बढ़ जाएगा तभी पता चल जाएगा आसानी से तुसी को भी अर्जेस्ट कर सकते हैं हम यहां से अपनी ड्राइवर अपनी चर्म सार आसे न कोप्रेट कर सकते हैं और यह फ्यूल टैंक मिल जाता है काफी बड़ा है वहां से लेकर यहां तक पूरा बार बार आपको यह परवान नहीं पड़ेगा ताकि आसानी से टाइम बेस्ट न जाए ज़्यादा और यह ब्रेक हो गया और यह कल्च हो गया साइड और अर्जेस्टेबर स्टेरिंग मिल जाता है यह टूल बोक्स मिल जाता है और यह एस लेटर रेस भोलते हैं यह यह य पर नीचे करने के लिए मसीन को कटर को पर नीचे करने के लिए और यह मसीन को आइलो करने के लिए जो अपने आर्वेस्टर मिलते हैं उसी प्रकार से और यह मिटर मिल जाते हैं यह गियर है बैक फरस्ट शेकिंड और थर्ड है यहां से मसीन को स्टार्ट कर सकते हैं यहां सब्सक्राइब करता है असोकली लैंड का और यह ड्राइट टाइप का एर क्लीनर मिल जाता है आपको यहां पर पूरा स्पेस दे रखा है ताकि कोई काम करना हो तो आप आसा नहीं से इसका कर सकते हैं पूरी खुली मशीन दे रखिए पीछे का भी अच्छा देखता है तो आ अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी कोई नहीं मिशीन आती है उसके जानकारी आपको मिल सके वीडियो को अंतक देखने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद है वीडियो को लाइक करें जेर करें और आपका कोई भी क्योस्ते ने वो कोमेंट बोक्स म में नमबर में मिल जाएंगे आप उन पर कोल करके पूरी जानकारी पा सकते हैं दन्यवाद